चुनाव और प्रतिनिधित्व। क्या आपने कभी शतरंज खेला है? यदि उसमें काला घोड़ा ढाई पर चलने के बजाय सीधा चलने लगे तो क्या होगा? या क्रिकेट के खेल में यदि एम्पायर न हो तो क्या होगा? प्रत्येक खेल में हमें कुछ नियमों का पालन करना पड़ता है। उन नियमों को बदल दिया जाए तो खेल का परिणाम ही बदल जाएगा। इसी तरह प्रत्येक खेल में एक निष्पक्ष एम्पायर होना चाहिए, जिसके निर्णय को सभी खिलाड़ी स्वीकार कर लें। खेल शुरू करने से पहले हमें नियम और एम्पायर के बारे में सहमति बनानी पड़ेगी। जो खेल के बारे में सत्य है, वही चुनाव के बारे में भी सत्य है। चुनाव संपन्न कराने के भिन्न भिन्न नियम एवं व्यवस्था हैं। चुनाव का परिणाम इस पर निर्भर करता है कि हमने कैसे नियम बनाए हैं। हमें चुनावों को निष्पक्ष ढंग से कराने के लिए एक मशीनरी भी चाहिए। चूँकि दोनों ही निर्णय चुनावी राजनीति का खेल शुरू होने से पहले ही लिए जाने चाहिए, इसलिए इन्हें सरकार पर नहीं छोड़ा जा सकता। अतः चुनाव के बारे में इन मूलभूत निर्णयों को लोकतांत्रिक देश के संविधान में लिख दिया जाता है। इस पाठ में हम चुनाव और प्रतिनिधित्व के बारे में संवैधानिक प्रावधानों का अध्ययन करेंगे। अपने संविधान में जिस चुनाव पद्धति को स्वीकार किया गया है, हम उसके महत्व और चुनाव कराने की निष्पक्ष मशीनरी से संबंधित संवैधानिक प्रावधानों के आशय पर प्रकाश डालेंगे। इस संबंध में संविधान के प्रावधानों को संशोधित करने के लिए जो सुझाव दिए गए हैं, हम उन्हें भी देखेंगे। इस चैप्टर को पढ़ने के बाद हमें पता चलेगा चुनाव की विभिन्न विधियाँ, अपने देश की चुनाव व्यवस्थाओं की व्यवस्था, अपने देश में चुनाव व्यवस्थाओं की विशेषताएँ क्या हैं, स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव कराने के प्रावधानों का महत्व और चुनाव सुधार पर होने वाली बहस। चुनाव और लोकतंत्र। आइए अपने से ही चुनाव और प्रजातंत्र के बारे में दो प्रश्न पूछकर इस अध्याय की शुरुआत करते हैं। क्या बिना चुनाव के लोकतंत्र कायम रह सकता है? क्या बिना लोकतंत्र के चुनाव हो सकता है? पिछली कक्षाओं में हमने कुछ पढ़ा, उनके उदाहरणों का प्रयोग करते हुए हमें इन प्रश्नों पर चर्चा करनी है। पहला प्रश्न हमें एक बड़े लोकतंत्र में चुनाव की आवश्यकता के बारे में याद दिलाता है। कोई भी निर्णय लेने में सभी नागरिक प्रत्यक्ष रूप से भाग नहीं ले सकते, अतः लोग अपने प्रतिनिधियों को चुनते हैं, इसलिए चुनाव महत्वपूर्ण हो जाता है। हम जब भी भारतीय लोकतंत्र के बारे में सोचते हैं तो सहज ही हमारा ध्यान पिछले चुनावों पर चला जाता है। आज चुनाव पूरी तरह लोकतांत्रिक प्रक्रिया के जाने पहचाने प्रतीक हो गए हैं। हम प्राय प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष लोकतंत्र में अंतर करते हैं। लोकतंत्र में नागरिक रोज़मर्रा के फैसले और सरकार चलाने में सीधे भाग लेते हैं। प्राचीन यूनान के नगर राज्य प्रत्यक्ष लोकतंत्र के उदाहरण माने जाते हैं। अनेक लोगों की स्थानीय सरकारें, खास तौर से ग्राम सभाएँ, प्रत्यक्ष प्रजातंत्र प्रजातंत्र के निकटतम उदाहरण हैं। लेकिन जब लाखों और करोड़ों लोगों का निर्णय लेना हो तो इस प्रकार के प्रत्यक्ष लोकतंत्र को व्यवहार में नहीं लाया जा सकता। इसलिए जनता के शासन का अर्थ सामान्यतः जनता के प्रतिनिधियों द्वारा चलने वाला शासन से है। ये सत्रह फरवरी उन्नीस सौ सत्तावन का यहाँ पर ये चित्र है, वो दिखाया गया है। ये वाला चित्र है, ये सत्रह फरवरी उन्नीस सौ सत्तावन का चित्र है। कहा जाता है कि चुनाव लोकतंत्र का त्यौहार है, लेकिन इस कार्टून से में इसे एक आफत के रूप में दिखाया गया है। क्या यह लोकतंत्र के लिए अच्छा है? ये लोकतंत्र के लिए अच्छा नहीं है। ऐसी व्यवस्था में नागरिक अपने प्रतिनिधियों को चुनते हैं जो देश के शासन और प्रशासन के चलाने में सक्रिय रूप से भाग लेते हैं। इन प्रतिनिधियों को चुनने की विधि को चुनाव या निर्वाचन कहते हैं। अतः महत्वपूर्ण निर्णय लेने और प्रशासन चलाने में नागरिकों की सीमित भूमिका है। वे इन नीतियों के निर्माण में बहुत सक्रिय रूप से सम्मिलित नहीं होते। नागरिक अपने प्रत्यक्ष रूप से, नागरिक उसमें अप्रत्यक्ष रूप से अपने निर्वाचित प्रतिनिधियों के माध्यम से सम्मिलित होते हैं। जिस व्याख्या में सभी प्रमुख निर्णय निर्वाचित प्रतिनिधियों के माध्यम से लिए जाएँ, उनमें प्रतिनिधियों के निर्वाचन का तरीका बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। दूसरा प्रश्न हमें यह बात की याद दिलाता है कि सभी चुनाव लोकतांत्रिक नहीं होते। बहुत सारे गैर लोकतांत्रिक देशों में भी चुनाव होते हैं। वास्तव में गैर लोकतांत्रिक शासक स्वयं को लोकतांत्रिक साबित करने के लिए बहुत आतुर रहते हैं। इसके लिए वे चुनावों को ऐसे ढंग से कराते हैं कि उनके शासन को कोई खतरा न हो। क्या आप कुछ ऐसे गैर लोकतांत्रिक चुनावों के उदाहरण दे सकते हैं? आपकी राय में कौन सी बात एक लोकतांत्रिक चुनाव को एक गैर लोकतांत्रिक चुनाव से अलग करती है? किसी देश में चुनावों को लोकतांत्रिक ढंग से संपन्न कराना सुनिश्चित करने के लिए क्या करना चाहिए? इसी बिंदु पर संविधान की महत्वपूर्ण भूमिका है। एक लोकतांत्रिक देश का संविधान चुनावों के लिए कुछ मूलभूत नियम बनाता है और इस संबंध में विस्तृत नियम कानून बनाने का काम विधायिका पर छोड़ देता है। ये मूलभूत नियम सामान्यतः हमें बताते हैं कि कौन मत देने के लिए योग्य है, कौन चुनाव लड़ने के लिए योग्य है, कौन चुनाव की देखरेख करेगा, मतदाता अपना प्रतिनिधि कैसे चुनेंगे, मतगणना कैसे होगी और प्रतिनिधियों का चुनाव कैसे होगा। इन नियमों को संविधान में लिखने की क्या ज़रूरत है? क्यों इन्हें संसद तय नहीं करती? क्या ऐसा नहीं हो सकता कि ये नियम चुनाव से पहले सभी दल मिलकर तय करें? इन नियमों को संविधान में लिखना ज़रूरी है। अन्य लोकतांत्रिक संविधान की भांति भारत का संविधान भी इन सभी प्रश्नों का उत्तर देता है। आप देख सकते हैं कि इसमें पहले तीन प्रश्नों का लक्ष्य एक स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव है, जिसे लोकतंत्र के चुनाव कहा जाता है। अंतिम दो प्रश्नों का लक्ष्य न्यायपूर्ण प्रतिनिधित्व है। इस अध्याय में हम चुनाव के बारे में संवैधानिक प्रावधानों के इन दो पहलुओं की चर्चा करेंगे। आप यहाँ पर खुद करके सीख सकते हैं, जैसे कि भारत और या किसी अन्य देश के चुनाव के संबंध में अखबारों को, अखबारों की जो खबरें होती हैं उनको काटो और उन कतरन को निम्न वर्गों में बांटो, जैसे प्रतिनिधित्व की व्यवस्था, मतदाताओं की योग्यता, चुनाव आयोग की भूमिका। यदि आपके पास इंटरनेट है तो आप election process information collection project की website E P C project dot O R G पर जाएँ और इन विषयों पर चार देशों के बारे में सूचनाएँ एकत्रित कर सकते हैं। भारत में चुनाव व्यवस्था। ऊपर आपने चुनाव की विभिन्न विधियाँ एवं व्यवस्थाओं पर गौर किया होगा। आपने आश्चर्य हुआ होगा कि यह सब क्या है। आपने चुनाव के समय चुनाव प्रसार के लिए अपनाए जाने वाले विभिन्न तरीकों के बारे में पढ़ा होगा, लेकिन चुनाव के विभिन्न तरीके क्या हैं? चुनाव संचालन करने की एक व्यवस्था है, इसके लिए प्राधिकार और नियम भी हैं जो बताते हैं कि क्या करें और क्या नहीं करें। क्या चुनाव व्यवस्था का यही अर्थ है? आपको आश्चर्य हो सकता है कि क्यों संविधान में यह लिखने की ज़रूरत पड़ी कि मतदान गणना कैसे होगी और प्रतिनिधि कैसे चुने जाएँगे। क्या यह स्वयं ही स्पष्ट नहीं? लोग जाते हैं और वोट देते हैं। जिस प्रत्याशी को अधिकतम वोट मिलते हैं वह चुना जाता है। पूरे विश्व में ऐसे ही चुनाव होते हैं। हमें इसके बारे में क्यों सोचना चाहिए? हमें इसलिए सोचना चाहिए क्योंकि यह प्रश्न उतना सरल नहीं जितना हमें लगता है। हम अपनी चुनाव व्यवस्था में इतने लीन हैं कि हमें लगता है कि कोई और तरीका हो ही नहीं सकता। लोकतांत्रिक चुनाव में जनता वोट देती है और इसकी इच्छा भी यह तय करती है कि कौन चुनाव जीतेगा। लेकिन लोगों के द्वारा अपनी रुचि को व्यक्त करने के अनेक तरीके हो सकते हैं और अपनी पसंद की गणना करने की भी बहुत सारी विधियाँ हो सकती हैं। खेल के इन अलग अलग नियमों से इस बात का फैसला बदल जाता है कि जीत किसकी होगी। कुछ नियम ऐसे हैं जिसमें बड़े दलों को लाभ पहुँचता है, कुछ नियमों से छोटे खिलाड़ियों को मदद मिलती है, कुछ नियम बहुसंख्यक समुदाय के हित में जाते हैं तो अन्य अल्पसंख्यक को संरक्षण देते हैं। आइए हम इस नाटकीय उदाहरण से समझें कि ऐसा कैसे होता है। सबसे पहले यहाँ पर खुद करके देख सकते हैं, ये चीज़ें हैं जैसे कि अपनी कक्षा में चुनाव संपन्न कर चार कक्षा प्रतिनिधि को चुनें और चुनाव के निम्न तीन अलग अलग तरीकों से करें। प्रत्येक छात्र एक वोट दे सकता है। जिन चार छात्रों को सबसे अधिक वोट मिलेंगे उसे चुना जाए। प्रत्येक छात्र के पास चार वोट हैं, जिसे वो चाहे तो एक ही प्रत्याशी को दे दे या उन्हें अन्य प्रत्याशियों में बांट दे।
जिन चार छात्रों को सबसे अधिक वोट मिले, उसे चुना जाएगा और प्रत्येक छात्र विभिन्न प्रत्याशियों की वरीयता क्रम में वोट दें और गणना की यह विधि वह है जो राज्यसभा सदस्यों के निर्वाचन में प्रयोग की जाती है। इस विधि का आगे वर्णन किया गया है। क्या इन सभी चुनावों से, सभी तरीकों से चुनाव कराने पर वही चार लोग चुनाव जीतेंगे? यदि नहीं तो इसका क्या फ़र्क पड़ेगा और क्यों? चुनाव का सबसे बढ़िया उदाहरण है, जो सबसे आगे होगा वही जीतेगा। तो यहाँ पर ये अखबार की कतरन देख सकते हैं, पहली बार कांग्रेस को तीन चौथाई बहुमत। यह भारतीय लोकतंत्र के एक ऐतिहासिक क्षण के बारे में है। उन्नीस सौ चौरासी के लोक सभा चुनाव में कांग्रेस पार्टी ने 543 में से 415 सीटें जीती, जो कुल सीटों के 80 प्रतिशत से भी अधिक थी। लोकसभा चुनावों में किसी दल की ऐसी सफलता कभी नहीं मिली। इस चुनाव से क्या पता चलता है? कांग्रेस पार्टी को तीन चौथाई सीटें मिली हैं। क्या इसका अर्थ यह है कि प्रत्येक पाँच भारतीय नागरिकों में से चार ने कांग्रेस को वोट दिए हैं? वास्तव में नहीं। नीचे दी गई तालिका को देखें और कांग्रेस पार्टी को 48 प्रतिशत वोट मिले हैं। इसका अर्थ यह हुआ कि कुल मिलाकर जितने लोगों ने मतदान किया है, उनमें केवल 48 प्रतिशत लोगों ने कांग्रेस को वोट दिए हैं, लेकिन पार्टी को 80 प्रतिशत से भी अधिक सीटें मिली हैं। अन्य दलों के प्रदर्शन को देखें, भाजपा को सात पॉइंट चार प्रतिशत वोट मिले हैं, लेकिन एक प्रतिशत से कम सीटें मिली हैं। ऐसा कैसे हुआ? पचास प्रतिशत से भी कम वोट और अस्सी प्रतिशत से भी अधिक सीटें, क्या यह ठीक है? हमारे संविधान निर्माताओं ने ऐसी गड़बड़ व्यवस्था को कैसे स्वीकार किया? यहाँ पर ये सोचने वाली बात है जो यहाँ पर दिखाई गई है, लेकिन ऐसा नहीं है। उन्नीस सौ चौरासी के लोकसभा चुनाव में प्रमुख दलों द्वारा प्राप्त वोटें और सीटें दे रखी हैं, जैसे कि कांग्रेस को 48 प्रतिशत वोट मिले, 415 सीटें जीती, भाजपा को 7.4 प्रतिशत वोट मिले, दो सीटें जीती। इसी तरीके से लोकदल को 5.7 प्रतिशत वोट मिले, तीन सीटें जीती। ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि हम अपने देश में चुनाव की एक विशेष विधि का पालन करते हैं। इस व्यवस्था में पूरे देश को पाँच सौ तैंतालीस निर्वाचन क्षेत्रों में बांट दिया जाता है और प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र से एक प्रतिनिधि चुना जाता है और इस निर्वाचन क्षेत्र में जिस प्रत्याशी को सबसे अधिक वोट मिलते हैं उसे निर्वाचित घोषित कर दिया जाता है। यहाँ ध्यान रखना जरूरी है कि इस व्यवस्था में जिस प्रत्याशी को अन्य सभी प्रत्याशियों से अधिक वोट मिले जाते हैं उसे ही निर्वाचित घोषित कर दिया जाता है। विजयी प्रत्याशी के लिए यह जरूरी नहीं कि उसे कुल मतों का बहुमत मिले। इस विधि को जो सबसे आगे वही जीते प्रणाली first past the first system कहते हैं। चुनावी दौड़ में जो प्रत्याशी अन्य प्रत्याशियों के मुकाबले सबसे आगे निकल जाता है वही विजयी होता है। इसे बहुलवादी व्यवस्था भी कहते हैं। संविधान इसी विधि को स्वीकार करता है। आइए अपने उदाहरण की ओर लौटें। कांग्रेस पार्टी के प्राप्त मतों के अनुपात से ज़्यादा सीटें इसलिए मिली क्योंकि अनेक निर्वाचन क्षेत्रों में जहाँ उनके प्रत्याशी जीते, उन्हें पचास प्रतिशत से भी कम वोट मिले। यदि चुनाव मैदान में कई प्रत्याशी हो तो चुनाव जीतने वाले प्रत्याशी को पचास पचास प्रतिशत से भी कम वोट मिलते हैं। सभी हारने वाले प्रत्याशियों के वोट बराबर बेकार चले जाते हैं या जो भी हारने वाले प्रत्याशी होते हैं उनके वोट बेकार चले जाते हैं, क्योंकि इन वोटों के आधार पर उन प्रत्याशियों या दलों को कोई सीट नहीं मिलती। मान लीजिए किसी पार्टी को प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र में 25 प्रतिशत वोट मिलते हैं, लेकिन अन्य प्रत्याशी को उनमें से कम वोट मिलते हैं तो उस स्थिति में केवल 25 प्रतिशत या उससे भी कम वोट पाकर कोई दल सभी सीटें जीत सकता है। समानुपातिक प्रतिनिधित्व। आइए इसकी तुलना इजराइल में होने वाले चुनाव से करें, जहाँ एक बिल्कुल भिन्न चुनाव व्यवस्था का पालन किया जाता है। इजराइल में मतगणना के बाद प्रत्येक पार्टी को संसद में उसी अनुपात में सीटें दे दी जाती हैं, जिस अनुपात में उन्हें वोटों में हिस्सा मिलता है। प्रत्येक पार्टी चुनाव में पहले अपने प्रत्याशियों को एक प्राथमिकता सूची से चुन लेती है, जिससे सीटों का कोटा उसे दे दिया जाता है। चुनाव की इस व्यवस्था को समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली कहते हैं। इस प्रणाली में किसी पार्टी को उतनी ही प्रतिशत सीटें मिलती हैं जितनी प्रतिशत उन्हें वोट मिलते हैं। अब ये यहाँ पर सोच रहा है कि यह तो बड़ा भ्रम पैदा करने वाला है। इस व्यवस्था में हमें कैसे पता चलेगा कि हमारा संसद या विधायक कौन है? यदि मुझे कोई काम करना है तो मैं किसके पास जाऊँगा? समानुपातिक प्रतिनिधित्व के दो प्रकार होते हैं। कुछ देश जैसे कि इजराइल और नीदरलैंड में पूरे देश को एक निर्वाचन क्षेत्र माना जाता है और प्रत्येक पार्टी को राष्ट्रीय चुनावों में प्राप्त वोटों के अनुपात में सीटें दे दी जाती हैं। दूसरा तरीका अर्जेंटीना व पुर्तगाल में देखने को मिलता है, जहाँ पूरे देश को बहुसदस्यीय निर्वाचन क्षेत्रों में बांट दिया जाता है। प्रत्येक पार्टी प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र के लिए अपने प्रत्याशियों की एक सूची जारी करती है, जिसमें उतने ही नाम होते हैं जितने प्रत्याशियों को उस निर्वाचन क्षेत्र से चुना जाना होता है। इन दोनों ही रूपों में मतदाता राजनीतिक दलों को वोट देते हैं, न कि अपने प्रत्याशियों को। एक पार्टी को किसी निर्वाचन क्षेत्र में जितने मत प्राप्त होते हैं, उसी आधार पर उस, उसे उस निर्वाचन क्षेत्र की सीटें दे दी जाती है। अतः किसी निर्वाचन क्षेत्र के प्रतिनिधि वास्तव में राजनीति दलों के प्रतिनिधि होते हैं। भारत में हमने समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली को केवल अप्रत्यक्ष चुनाव के लिए सीमित रूप में अपनाया है। हमारा संविधान राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यसभा एवं विधान परिषदों के चुनाव के लिए समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली का ही एक तीसरा और जटिल स्वरूप प्रस्तावित करता है। सर्वाधिक वोट पाने वाले की जीत और समानु समानुपाती प्रतिनिधित्व चुनाव व्यवस्था की तुलना। पूरे देश को छोटी छोटी भौगोलिक इकाइयों में बांट देते हैं, जिसे निर्वाचन क्षेत्र या जिला कहते हैं। हर निर्वाचन क्षेत्र से एक प्रतिनिधि चुना जाता है। मतदाता प्रत्याशी को वोट देता है और पार्टी को प्राप्त करने हेतु पार्टी को प्राप्त वोटों के अनुपात में अधिक या कम सीटें विधायिका में मिल जाती हैं। विजयी उम्मीदवार को ज़रूरी है नहीं कि वह वोटों का बहुमत पचास प्लस एक मिले। उदाहरण के लिए यूनाइटेड किंगडम और भारत। समानुपातिक प्रतिनिधित्व। किसी बड़े भौगोलिक क्षेत्र को एक निर्वाचन क्षेत्र मान लिया जाता है। पूरा का पूरा देश एक निर्वाचन क्षेत्र गिना जा सकता है। एक, एक निर्वाचन क्षेत्र में कई प्रतिनिधि चुने जा सकते हैं। मतदाता पार्टी को वोट देता है। हर पार्टी को प्राप्त मत के अनुसार विधायिका में सीटें शामिल होती हैं। विजयी उम्मीदवार को वोटों का बहुमत हासिल होता है, जैसे कि इजराइल और नीदरलैंड।